Hello students, this is Anushka Choudhary, your chemistry educator. तो बेटा आज हम बहुत ज्यादा RE-NEET या रिजल्ट रिपब्लिश के बारे में बात नहीं करने वाले हैं। बेटा आज मैं तुम्हें प्रूफ के साथ कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बताने वाली हूं दैट ये जो कंपटीशन हमें लग रहा है ना कि लीक की वजह से कंपटीशन बढ़ा है या फिर कोई सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम थी उसकी वजह से बढ़ा है, माना कि ये सारी इश्यूज थे और उसकी वजह से प्रॉब्लम ज्यादा बढ़ गई, पर बच्चे कंपटीशन बढ़ा है। And I will show you, मैंने सिर्फ neet का एनालिसिस नहीं किया, मैंने जेई के पेपर तक का एनालिसिस किया है and today I will show you कितना कंपटीशन बढ़ा है। एंड my dear students, एक और चीज जो मैं एड्रेस करना चाहूंगी, आ, बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये चीज से प्रॉब्लम होती है कि मैम क्यों इतने वीडियोस बन रहे हैं कि पढ़ाई करो, पढ़ाई करो, पढ़ाई करो। देखो बेटा, आपकी प्रिपरेशन जर्नी में आपके पास एटलीस्ट मेंटर्स हैं, एटलीस्ट आपको पुश करने के लिए कोई है, क्योंकि सोशल मीडिया है, क्योंकि हम वीडियोस के थ्रू आपको बता सकते हैं कि बेटा अब पढ़ने का टाइम है। जब हम दस बार बोलेंगे तो एक बार तो तुम्हारे दिमाग में जाएगी ये बात। हम जब अपने प्रिपरेशन जर्नी में थे तो हमने जो सबसे ज्यादा मिस किया वो यही है, एक कांस्टेंट पुश। और बेटा इसलिए ये वीडियोस आपके लिए बनाई जा रही हैं that that you start studying, क्योंकि अब टाइम नहीं बचा है। मैं आप लोगों को एक बहुत क्लियर बात बता रही हूँ, नेक्स्ट हियरिंग आप सभी को पता है कि अट्ठारह जुलाई को है, राइट। ऑल्सो ये भी बोला गया है कि जो आपका काउंसलिंग था वो स्टार्ट हो जाएगा थर्ड वीक ऑफ जुलाई में, मतलब बेटा उसी वीक में जिसमें आपकी हियरिंग है। तो बेटा अब काउंसलिंग होगी, there will be no reneet, ये बात भी हमें समझ आ गई है, ठीक है। मैम क्या रिजल्ट रिपब्लिश होगा? बेटा रिजल्ट रिपब्लिश का भी कोई भी, कोई भी मतलब ऐसा बोल लो कि zero point zero point one percent chance है कि रिजल्ट भी रिपब्लिश हो, ठीक है, क्योंकि ये चीजें चलती जा रही हैं, चलती जा रही हैं और हम जुलाई के अंदर आ गए हैं बेटा। अब हमें क्या करना चाहिए? और मैम क्या ये जो कॉम्पिटिशन है ये सिर्फ पेपर लीक की वजह से ही बढ़ा है? क्या सिर्फ सिस्टम में, सिस्टम में जो प्रॉब्लम्स हुई उसकी वजह से ही बढ़ा है? बेटा मैं तुम्हें ना एक छोटा सा एनालिसिस दिखाना चाहती हूँ, जस्ट अ सेकेंड। अगर तुम यहाँ पर ध्यान से देखोगे, ये हार्श ट्रूथ है बेटा, आपको इस बात को मानना पड़ेगा दैट अगर आप इस एनालिसिस को देखेंगे ना तो neet 2024 की अगर हम बात करें तो 67 ए I R one थे, ठीक है, उसमें ग्रेस मार्क्स का इशू था मैम, जिसकी वजह से ऐसा हुआ। पिछले सालों में दो या तीन टॉप रैंकर्स होते थे, ए I R one होते थे, ठीक है। हाँ चलो neet को हम एक बार के लिए पेपर लीक मान लेते हैं। बेटा अगर मैं जेई मेंस का तुम्हें बताऊं ना, इस बार जेई मेंस का हाईएस्ट कट ऑफ गया था, अब तक का हाईएस्ट कट ऑफ। क्यों ऐसा हुआ? क्यों ऐसा हुआ? क्या मैम यहाँ पे भी पेपर लीक हुआ था? क्या यहाँ पे भी सारी वही चीजें हुई थी? देखो बेटा लूप होल्स हर जगह होते हैं, कुछ कुछ चीजें हो सकती हैं, बट ये तो हर साल होती है ना। तो मैं तुम्हें एक चीज बता सकती हूँ, जो रिजल्ट आ, आपको पता है आपका सिलेबस कम हुआ था, रिड्यूस हुआ था, सिलेबस कम होने की वजह से और शायद पेपर का लेवल जो था जिस तरीके से भी था, तो बच्चे थोड़े ज्यादा पढ़ने लगे हैं बेटा, they have started you know performing also better. ये बात बिल्कुल आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेगी कि अगर हाईएस्ट कट ऑफ जा रहा है इसका मतलब है कि कॉम्पिटिशन भी बढ़ रहा है। जो बच्चा पढ़ने वाला है वो अब पढ़ना स्टार्ट कर चुका है, मैं तुम्हें बता रही हूँ अब तक वो आधा सिलेबस कर चुका होगा।
ऑल्सो अगर तुम जेई एडवांस की बात करोगे ना, अब तक बेटा 360 में से इस बार 355 the highest score till now achieve किया गया था। And JEE advance is one of the most difficult exam, right? आपके माइंड को बहुत ज्यादा वो यूज करता है, ठीक है, यस। एंड बेटा अगर यहाँ पे स्टूडेंट्स इतना अच्छा स्कोर कर रहे हैं और ये तो nta पेपर भी नहीं बनाता है, तो इसका मतलब है कि बच्चे एक्चुअली बेटा बहुत ज्यादा हार्डवर्क कर रहे हैं। यस, कुछ सिस्टम के इश्यूज की वजह से, अ, neet के पेपर में डेफिनेटली, अ, जो स्कोर है वो ज्यादा गए हैं, grace marks and all everything, but my dear students, but my dear students उसके साथ साथ ऐड करो, प्लस करो स्टूडेंट्स का हार्डवर्क, क्योंकि बच्चे अब पढ़ने लगे हैं। And let me tell you, अगर ये हम एनालिसिस देखें ना तो नेक्स्ट ईयर 2025 में बेटा मैं शॉक नहीं होंगी अगर कट ऑफ 650 प्लस जाता है neet में भी। इस बार हम एक इसको एक रीजन दे देते हैं कि ठीक है बहुत सारे इश्यूज आए, इसकी वजह से इतना हाई कट ऑफ गया, अगली बार भी जाएगा। You have to accept it and आपको पढ़ाई करनी शुरू करनी पड़ेगी बेटा। प्लीज अपना टाइम वेस्ट मत करो। मैं बार बार आपको ये इसीलिए बोल रही हूं because हमने एक चीज मिस करी है अपनी प्रिपरेशन जर्नी में। एंड अगर तुम मेरे साथ ऑफलाइन क्लास में होते ना तो अब तक तुम्हें डांट कर, चाटा मार कर तुम्हें पढ़ा देती, तुम्हें पढ़ने के लिए बिठा देती। बट my dear students अभी हम ऑनलाइन में हैं एंड जो मैक्सिमम हम एज अ टीचर, मतलब मैं सिर्फ अपनी ही नहीं बात कर रही, मैं सभी ऑनलाइन एजुकेटर्स की बात कर रही हूँ, वो मैक्सिमम जो कर सकते हैं ना वो सिर्फ एक वीडियो बनाकर तुम्हें एक रियलाइजेशन करा सकते हैं। एंड बेटा ये जो एनालिसिस हम करते हैं ना, इट इज नॉट ईजी, सारी चीजें देखनी पड़ती है, ढूंढना पड़ता है, तो उसमें मेहनत लगती है। और हम वो मेहनत क्यों कर रहे हैं? ताकि आपको पता लगे कि ये जो टाइम है वो कितना इंपॉर्टेंट है। अभी अगर तुम्हें कोई पुश कर रहा है ना, जैसे हम तुम्हें पुश कर रहे हैं, तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन बेटा जब तुम कुछ बन जाओगे, जब तुम अपना ड्रीम अचीव कर लोगे ना, उसके बाद में तुम्हें हमारा ये पुश करना अच्छा लगेगा, तुम्हें लगेगा अच्छा हुआ कि उस टाइम पे हमने वो वीडियोस देखे और हमें एक बारी तो फील हुआ कि नहीं यार अब टाइम वेस्ट नहीं करना है और पढ़ाई करनी शुरू करनी है। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रही हूँ। जब मैं स्टूडेंट थी तो अपनी प्रिपरेशन जर्नी में थी, तो मेरे, मेरे जो मेंटर थे आप बोल दो, या मेरे को जो पढ़ने के लिए या आगे बढ़ने के लिए पुश करते थे, ही वॉज माय फादर, ठीक है। तो मेरे पापा हर टाइम मुझे बोलते थे बेटा आप पढ़ाई करो, आप पढ़ाई करो। एंड मुझे ऐसा लगता था कि यार पापा को इतनी टेंशन क्यों है, मैं पढ़ लूंगी। आज मुझे एक्चुअली इतने इस, इस टाइम पे आके मुझे लगता है कि यार अच्छा हुआ कि मेरे पापा ने मुझे पुश किया, क्योंकि मैं अगर तब मेहनत नहीं करती तो आगे नहीं बढ़ पाती। So my dear students, mind it, अभी वो जो चीज तुम्हें पुश जो अच्छा नहीं लग रहा वो फ्यूचर में तुम्हें बहुत ज्यादा बेनिफिट देने वाला है। So please keep start, I mean I would say you should start starting, right? Yes, अब मैं तुम्हें ना कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बताने वाली हूँ। अब मेरी बात सुनो, अब तुम्हें एक एक्चुअल रियलाइजेशन होगा। अभी क्या चल रहा है, जुलाई, इनफैक्ट मिड जुलाई में हम आ गए हैं। यस, अब अगर आप आगे का देखेंगे बेटा तो आपका मई में फर्स्ट, अ, जो आपका संडे होता है उसमें आपका एग्जाम होता है, ठीक है। तो लेट्स से फोर्थ मई को आसपास, फोर्थ में आपका एग्जाम होगा, ठीक है। तो कितना टाइम है? पूरे नौ महीने बेटा, नौ महीने ना नौ महीने जब रह जाते हैं हम तब तक ऑलमोस्ट अपना आधा सिलेबस कवर कर चुके होते हैं। आप अपने आप से पूछो कि कहाँ पहुँचे हो अभी तक, कितना प्रिपेयर किया है। नहीं, that is the point my dear students. Competition बढ़ रहा है, जो अगली बार टॉप स्कोर करने वाला है, जो ए I R one आने वाला है ना, वो सिलेबस कंप्लीट कर चुका है। This is also something I am going to tell you. Also बेटा आगे लेवल अगले पेपर में बढ़ेगा, हू नोज, अगर वो ऑन, अगर एग्जाम ऑनलाइन हो गया ना तो कंपटीशन और बढ़ जाएगा। So you should not waste your time, please पढ़ना शुरू करो। एंड यहाँ पे बेटा इन नौ महीने में से मैं बोलूँगी कि सेवन मंथ्स आपको अपनी तैयारी करनी चाहिए और टू मंथ्स बेटा आपको अपने रिविजन हो गया, मॉक टेस्ट हो गया, इन सब के लिए आपको देने हैं। तो बेटा टाइम ना बहुत कम है और पढ़ाई करने वाली चीजें जो है वो बहुत ज्यादा है। हार्डवर्क माँगता है, डेडिकेशन माँगता है, कंसिस्टेंसी माँगता है। तो अब ये सब चीजों से हमें अपने माइंड को साइड करना पड़ेगा क्योंकि re-NEET के chances are almost negligible. So we can not waste our time. Please start studying. This is something जो मैं बहुत दिल से बोल रही हूँ बेटा, बहुत एक्सपीरियंस से बोल रही हूँ। I have been there जहाँ पर आप हैं। यस, ये सिचुएशन डिफरेंट है, I can feel your pain, maybe आप मुझसे भी ज्यादा, uh, बर्डन फील कर रहे हैं, लेकिन बेटा ये सिचुएशन है, this is life, you have to accept it, आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। एंड बेटा इसी को ध्यान में रखते हुए मैं आपको बताना चाहती हूँ that we are there for you. Unacademy का वन ईयर का कंप्लीट सब्सक्रिप्शन बेटा एट जस्ट रुपीज फाइव फोर डबल नाइन। आपके कोई भी एक्स्ट्रा पैसे नहीं लगेंगे, आपको अनलिमिटेड प्रैक्टिस सेशंस मिलेंगे, टेस्ट मिलेंगे, लाइव क्लासेस मिलेंगी बच्चे। You only have to use a code AC5 so that you will come to my mentorship group. मैं आपको एक्चुअली बताने वाली हूँ उस सेशन, उस मेंटरशिप ग्रुप में हम कॉन्सेक्यूटिव जूम कॉल सेशंस लिया करेंगे जिसमें I will be guiding you through life, कैसे पढ़ना है, कैसे आपको मैनेज करना है, हर चीज। You can ask me questions. तो बच्चे थिंक अबाउट इट, टाइम बहुत कम है और काम बहुत ज्यादा है अभी, please think about it. And my dear students, अब अगर आप अपनी प्रिपरेशन शुरू करना चाह रहे हैं तो बहुत ही अमेजिंग, uh, चांस है, because Phoenix, uh, Phoenix Pro Batch जो है वो आ गया है बेटा, और ये बैच जो है वो स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी फोर्थ जुलाई से। मैं यहाँ पे आपकी केमिस्ट्री लेने वाली हूँ। ये टीम निंजा से आप पढ़ सकते हैं, फिजिक्स, बायो, केमिस्ट्री, और भी आप अपने फेवरेट एजुकेटर से पढ़ सकते हैं जिनसे आपकी फ्रीक्वेंसी मैच होती है। Start studying my dear students, this is the right time. Also अगर आपको लगता है कि आप, uh, ऑफलाइन जाना चाहते हैं, you can go for offline as well, but I would say अगर, अगर तुम्हारी प्रिपरेशन बेस्ट करनी है तुम्हें तो तुम्हें अपना टाइम मैनेज करना चाहिए, और टाइम मैनेज बेटा ऑनलाइन कोर्सेज से होगा। यस, आपको बस एक सेल्फ स्टडी रखनी, सेल्फ स्टडी करनी है, एक अपने ऊपर कंट्रोल रखना है, and you have to start studying my dear students. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, थिंक अबाउट इट इससे पहले कि ये टाइम भी निकल जाए और नेक्स्ट ईयर फिर से इसी पॉइंट पे हम खड़े हों कि अब क्या करें।
We should think about it and we should start studying. You can let me know in the comments कि यार क्या चीजें हैं जो तुम्हें अफेक्ट कर रही हैं, और भी कोई भी प्रॉब्लम है, कुछ भी है ना बेटा, मुझे वो बताओ, I will bring a solution to it, because मैं आपसे इसी तरह से कॉन्टैक्ट कर सकती हूँ and I will do everything for you. पर आपको पढ़ाई करते रहना पड़ेगा। प्लीज प्लीज अब ये सब चीजों से दिमाग हटाओ एंड की प्लीज स्टार्ट स्टडिंग। आई होप आपको इस वीडियो से एटलीस्ट थोड़ा बहुत रियलाइजेशन हुआ होगा। अगर आप ऑनलाइन कोर्स नहीं भी लेना चाहते, it's fine, you can study on your own as well, but बेटा प्लीज पढ़ाई करना शुरू करो, that is something which will help you. And मुझे पता है तुम आने वाले सालों में जब तुम पढ़ लोगे और तुम बढ़िया डॉक्टर बन जाओगे, you will thank this situation, I am telling you. तो बेटा पढ़ो और खुद पर भरोसा रखो। Keep studying, bye bye, take care and all the very best.